आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सूजी और आलू से बनने वाला एकदम हेल्दी नाश्ते की recipe. इसे आप बहुत कम टाइम में बनाकर तैयार कर सकते हैं और ये खाने में इतना टेस्टी लगता है कि आप हफ्ते में दो से तीन बार इसी नाश्ते को बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए जल्दी से आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं शिवानी और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Shivansh Kitchen में। तो सबसे पहले हम एक बर्तन में डालेंगे एक कप सूजी। इसी के साथ हम इसमें आधा कप के करीब दही लेंगे और उसी कप से हम आधा कप पानी डाल देंगे। स्वाद अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे। सूजी को दही और पानी के साथ अच्छे से मिलाने के बाद हम इसे पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं सूजी में पानी और दही अच्छे से मिल चुका है। अब इसे हम इसी तरीके से ऐसे ही छोड़ देंगे। यहाँ पर पाँच मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं सूजी अच्छे से फूल चुकी है। ये मिश्रण पहले से काफ़ी गाढ़ा हो चुका है, तो अब हम इसे थोड़ा सा पतला करेंगे। तो यहाँ पर मैंने आधा कप पानी और लिया है, इसमें से मैंने थोड़ा सा पानी बचा लिया है। अभी हम इसे अच्छे से मिलाकर देखेंगे और आप देख सकते हैं बैटर एकदम सही है। इससे पतला या इससे गाढ़ा बैटर हमें नहीं चाहिए, बिल्कुल इसी तरीके का बैटर हमें तैयार करना है। अब हम इसमें डालेंगे इनो। आप इसकी जगह पे बेकिंग सोडा का इस्तेमाल कर सकते हैं, बस उसकी मात्रा बहुत कम रखनी है। इस पर थोड़ा सा पानी डालकर इसे अच्छे से मिला लेंगे। इनो डालने के बाद आपको इसे जल्दी से मिलाना है, इसे ज़्यादा देर तक रखना नहीं है। जिस बर्तन में आप इसे बनाने वाले हैं उसे पहले से ही ऑयल लगाकर रखना है। तो यहाँ पर मैं इस नाश्ते को चौकोर शेप में बनाने वाली हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पर एक केक टिन ली है। आप घर का कोई भी बर्तन ले सकती हैं। अब ये पूरा का पूरा बैटर मैं इसमें डाल दूंगी। तो यहाँ पर पूरा बैटर मैंने इस बर्तन में डाल दिया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ इसे स्टीम करने के लिए। तो यहाँ पर मैंने पहले से ही गैस पर एक कढ़ाई में पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। इसमें मैंने एक स्टैंड रख दिया है। अब जो बर्तन हमने तैयार किया है उसे हम सावधानी से इसके अंदर रख देंगे। इसे हमें पाँच से सात मिनट के लिए स्टीम करना है। तो यहाँ पर मैंने ये बर्तन रख दिया है। अब हम इसे ढक देंगे। ढककर इसे लो फ्लेम पर पाँच से सात मिनट तक ऐसे ही स्टीम होने देंगे। जब तक हमारा नाश्ता स्टीम हो रहा है तब तक हम एक तैयारी और कर लेते हैं। दूसरी गैस पर मैंने एक पैन रखा है, उसमें थोड़ा सा ऑयल डाला है। ऑयल के गर्म होते ही आधा छोटा चम्मच के करीब मैंने जीरा डाला है। जीरा को अच्छे से चटकने देंगे। जैसे ही जीरा अच्छे से चटक जाएगा, एक मीडियम साइज की बारीक कटी हुई प्याज डाली है। इसे हम अच्छे से लगातार चलाते हुए भून लेंगे। इसका हल्का सा कलर चेंज होने तक हमें प्याज को भून लेना है। जैसे ही प्याज हल्की सी भून जाए, उसका कलर चेंज हो जाए, हम इसमें डाल देंगे दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च। इसे भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तीखा आप अपनी पसंद के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पर एक बारीक कटा हुआ टमाटर लिया है, इसे हम इसमें डाल देंगे। इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। टमाटर डालने के बाद हमें इसे तब तक भूनना है जब तक कि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं टमाटर अच्छे से गल चुके हैं। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो एक चौथाई छोटा चम्मच के करीब हल्दी डालेंगे। एक छोटा चम्मच के करीब हम इसमें धनिया पाउडर डालेंगे।
एक छोटा चम्मच हम इसमें रेड चिली फ्लेक्स डालेंगे। आप इसकी जगह पे लाल मिर्च का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इन सबको अच्छे से मिलाते हुए थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। तो यहाँ पर मसालों को मैंने थोड़ा सा भून लिया है, ये अच्छे से पक चुके हैं। अब इसमें मैं डाल रही हूँ दो उबले हुए आलू। तो यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं। स्वाद अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे। अब आलूओं को सभी मसालों में अच्छे से हम मिला लेंगे। इसको मिलाते हुए आपको ध्यान रखना है कि इसमें आलू का कोई भी बड़ा पीस नहीं रहना चाहिए। तो इस तरीके से मैश करते हुए इसे मिलाना है। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने सारे मसालों में आलू अच्छे से मिला लिए हैं। आप देख सकते हैं आलू अच्छे से भुन चुके हैं। लास्ट में हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और इसे भी हम अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर आलू का मिश्रण एकदम तैयार है। गैस को बंद कर देंगे और इसे एक बर्तन में निकाल कर ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ पर सात मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे चेक कर लेते हैं और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से फूल चुका है। अब हम इसे चेक करेंगे कि ये पका है कि नहीं। इसके लिए हम एक चाकू लेंगे। चाकू को हम इसमें डालकर देखेंगे। अगर चाकू एकदम क्लीन निकले, इसका मतलब ये पक चुका है। तो यहाँ पर चाकू एकदम क्लीन निकला है, ये अच्छे से पक चुका है। इसे बाहर निकाल कर अच्छे से ठंडा कर लेंगे। आप इसे अच्छे से ठंडा करें तभी इसे बाहर निकालें, नहीं तो ये टूट जाएगा। मैंने इसे गर्म में ही बाहर निकाल लिया था तो ये हल्का सा टूट गया है। आप देख सकते हैं ये इसने अपने किनारों को अलग कर दिया है। अब हम एक प्लेट में इसे उल्टा करके बाहर निकाल लेंगे। यहाँ पर मैंने इसे गर्म में ही बाहर निकाल लिया था, इसकी वजह से थोड़ा सा टूट गया है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, हमारा नाश्ता उतना ही टेस्टी बनेगा। आप इसे पूरी तरीके से ठंडा करें, फिर ही इसे बाहर निकालें। अब हम इसे कट करेंगे तो इस तरीके से मैं इसे कट कर रही हूँ। आपको इस नाश्ते के जितने छोटे या बड़े पीस बनाने हैं, आप उसी हिसाब से इसको कट करें। मैंने यहाँ पर इस तरीके से इसे कट कर लिया है। तो यहाँ पर मैं इसका एक पीस उठाकर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितने अच्छे से पक चुका है, इसमें कितनी अच्छी जाली आई है। अब हम इसी पीस को कट करेंगे बीच में से। तो इस तरीके से चाकू से हम इसको दो पार्ट में कट कर लेंगे। ठंडा होने के बाद अगर आप इसको कट करेंगे तो ये बहुत आराम से एक ही बार में कट हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके मैंने दो पीसेस कर लिए हैं। इसी तरीके से हम बाकी के पीसेस भी तैयार कर लेंगे। तो अभी हमने जो पीस कट किया था उसे हमने यहाँ पर ले लिया है। उसके एक पार्ट में हम आलू लगाएंगे। तो इस तरीके से हम अच्छे से इस पर आलू लगा देंगे। जिस तरीके से हम सैंडविच तैयार करते हैं बस उसी तरीके से हम इसे बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने आलू अच्छे से लगा दिया है। उसके बाद हम दूसरा पार्ट भी इसके ऊपर रख देंगे और इसे अच्छे से हाथों से सेट कर देंगे जिससे कि आपस में चिपक जाए। इसी तरीके से मैं दूसरा पीस भी तैयार कर लूँगी। इसके एक पार्ट पर हम आलू अच्छे से लगा देंगे, फिर हम उसका दूसरा पार्ट इसके ऊपर रख कर इसे अच्छे से चिपका देंगे। तो यहाँ पर मैंने दो पीस तैयार कर लिए हैं, बाकी के पीस भी मैं इसी तरीके से तैयार कर लूँगी। अब मैंने गैस पर एक पैन रखा है, उसमें थोड़ा सा ऑयल डाला है। इसके बाद मैंने थोड़े से राई के दाने डाले हैं। इसके बाद अच्छे से चटकने के बाद जो पीस हमने तैयार किए थे उसे हम इस तरीके से पैन में डाल देंगे। तो यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई रखेंगे। इस पर एक अच्छा सा कलर आने तक इसे सेकेंगे।
जैसे ये एक तरफ से अच्छे से सिक जाए, इस तरीके से हम इसे पलट देंगे और दूसरी तरफ से भी इसी तरीके से सिकने देंगे। हमें ये अच्छे से पकाना नहीं है, ये पहले से ही पका हुआ है। इसे बस हमें अच्छा सा सेकना है जिससे कि ये नाश्ता थोड़ा सा क्रिस्पी लगे, खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगे। तो यहाँ पर ये दोनों साइड से अच्छे से सिक चुके हैं। तो हम इस तरीके से इसे निकाल लेंगे और बाकी के बचे हुए नाश्ते को भी सेक कर तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए, सूजी और आलू से बना नाश्ता एकदम तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म ही सर्व करें। आप इसे तीखी हरी चटनी या फिर केचप के साथ सर्व कर सकते हैं। ये खाने में इतना टेस्टी लगता है कि अगर आपने एक बार बनाकर खा लिया तो बार-बार बनाना इसे पसंद करेंगे। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, ताकि मैं ऐसी और भी वीडियोस लाती रहूं। तो अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.